कि चलिए आज बनाते हैं यह व्यूटिफूल सा टैसल जिसे आप चाहें तो तोरन बंदनवार में यूज़ हैं चाहें तो टेवर के से हैंग करें या किसी भी वोम डेकोरेशन में यूज़ करें तो इसके लिए मटीरियल क्या यूज़ कर रहे हैं यह वाला रिबन कुछ ऐस इया और इस टैसल के नेक पर हमने ग्लूगल लगाई और फिर यहां पर इस पर है कि Seitल को पेस्ट करना चानूंगे तुब 6 लगाएंगे यह करते होगे कि यह अच्छे से चिपब जाए तो आपने इनको चारो तरफ से खुबसूर्ती से लगाया और इदर आगया अब मैंने यह एक फूल को इसको दो हिस्सों में काटा हुआ इसे काटके इसे काटके मैंने यहां पर लगा कर एक हिस्से को चिपका ताकि यह जो ऊपर के अंदर जितना ज्याकोब जो हुआ जो जो है इसी तरह से दूसरी तरफ हम लेकर गए और हमने दूसरी तरफ से भी इसे चिपका दिया अब यह गोल्डन डोरी लेकर इस खोल्डन डोरी को लिया गोल्डन डोरी को यहां से पेस्ट करके सब तरफ से इस तरह से भुमाते जाएंगे तल को सफाई से ताकि पीछे का जितना भी उसका फूल का हिस्सा है वो भागे वागे हैं तो वो सब आपका रेडी हो गया सी हाओ ब्यूटिफुल इस लोगे अब आपने इस रिबिन को इसके अंदर से पास किया इसका जो डूरी है उस पेसे अब इसमें अगर यह नहीं जा रहा तो आप इसे पहले नौट करें नौट करने के बाद में इस रिबिन को इससे पास करें और इसे आखे चिपका दें एक लूट की तरह बन जाएगा जो की आपका लटकाने में यहां खरीप करेंगा और फिर जो यह बंच आपने बनाए हैं बोलों इसमें यहां ग्लू लगाकर और यह पंच उपर लगा दें फिर इसे पल्टे और इस तरह को भी इपन्च लगा दें और आपका ये ब्यूटिफुल साटासल वेडियों तू हैंग एंड तू इंजॉय। कही भी इसे सजाने खुब सुन्दर लगें।